हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आज एकादशी का दूसरा दिन है और आज फिर मैं बड़ी बिंदी लगाई हूँ, देखिए। और आज मैं मतलब आज भी तो मतलब सादा ही खाना खाई, तो आज मेरा रोटी खाने का बिल्कुल भी मन नहीं था, तो मैं क्या की दालिया बनाकर खाई। तो दालिया खाती हूँ तो थोड़ा फील आता है कि मैं चावल खा रही हूँ जैसे। तो उसी में गोभी और टमाटर और सब चीज़ डालकर और ऐसे प्रेशर दो सीटी लगा दी, तो एक खिचड़ी जैसा हो गया, मिक्स पुलाव जैसा। तो आज मैं वही खाई बिना लहसुन प्याज का। और अभी मुझे भूख लग गया है, बज रहा है एक, और मैं खाना मतलब खाना बोलूँ या नाश्ता बोलूँ, मैं साढ़े नौ बजे करीब खा ली थी, क्योंकि कल मेरा फास्ट था तो मुझे भूख लग गई थी। तो अभी मैं चलती हूँ, पपीता आया है फ्रूट, तो उसी को मैं काटूँगी और वही खाऊँगी। अभी अभी फ़िलहाल तो मैं वही खाऊँगी, क्योंकि मुझे खाए हुए तीन घंटे हो गए हैं, तो मुझे भूख लग गई है। और उसके बाद होगा तो फिर दो तीन तीन, साढ़े तीन, चार बजे हम लोग चाय पियेंगे। फिर उसके बाद शाम को देखेंगे कुछ खाएंगे, नहीं तो डायरेक्ट रात को खाना ही खाएंगे। शाम को होगा तो दूध दूध पी लूँगी। तो सोची कि थोड़ा ब्लॉग भी अपना स्टार्ट करते हैं। और आ, मैं छत पे जाके बैठी थी बहुत देर तक, ऐसे कोई नहीं रहता है घर में तो अच्छा भी लगता है। तो पंखा भी सोच रहा होगा कि मुझे कब चलाएंगे ये लोग। देखिए ऊपर पंखा तो एकदम काला हो गया है, क्योंकि देखिए जब ये पंखा लगा तभी मैंने अपने हस्बैंड को बोला था कि प्लीज़ काला वाइट पंखा मत लगाइए, ब्लू लगाइए या किसी और कलर का लगाइए, लेकिन उनको वाइट ही पसंद आया, वाइट ही कलर का लाए। और इसको मैं कितना भी पोंछती हूँ इसका गंदा नहीं जाता है, क्योंकि इस वाले रूम के पास में ही मेरा किचन है। तो जब गर्मियों का टाइम आता है तो किचन में खाना बनता है और यहाँ पे फैन चलता है तो पूरा होता है ना कि हवा से सारा खींचता है, वैसे ही खींच लेता है और पूरा पंखा एकदम काला हो गया है। तो उतना भी काला नहीं है, लेकिन मुझे बहुत गंदा लगता है देखिए। तो कभी मौका मिलेगा तो मैं इसको ज़रूर अच्छे से मलमल के साफ़ करूँगी। <laughs> लेकिन मेन बात क्या है ना कि बिस्तर के इसके नीचे बिस्तर है, तो गद्दे पे अगर गंदा गिरेगा तो गद्दा कैसे साफ़ होगा, गद्दा भी इतना मोटा है। तो सब सोच के मैं इसको छोड़ देती हूँ, लेकिन अब लगता है कि साफ़ करना पड़ेगा। और पीछे मेरा फ़ोटो फ्रेम लगा है, देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो मैं इसको काफ़ी ऊपर लगवा दी, क्योंकि यहाँ पे हम लोग का ये झूल है ना, तो मैं टांगती हूँ, तो मैं सोची कि फ़ोटो में कोई डिस्टर्ब ना करे, क्योंकि बहुत सोच के मैं ये फ़ोटो बनाई हूँ, और कोई डिस्टर्ब करेगा अगर इसको कुछ हो गया तो मेरी जान चली जाएगी। <laughs> बहुत मुश्किलों से ये बना है।
तो यही, अब क्या करें, जो बात है वो आप लोगों के साथ शेयर कर दी। तो चलिए मैं पपीता उपीता काट लेती हूँ, जब मैं काट के लाती हूँ खाने के लिए तब मैं फिर मिलूँगी, नहीं होगा तो हम लोग छत पे चलेंगे, धूप में बैठ के खाएँगे, नीचे बैठ के क्या खाना। और आप लोगों के पास भी कोई फ्रूट है तो काट लीजिए, अभी दोपहर का टाइम है तो फ्रूट ही अच्छा लगता है। तो चलिए मैं भी काट लेती हूँ तो फिर मिलती हूँ, और आप लोग भी काट लीजिए, मेरे साथ खाइएगा। तब तक के लिए मिलती हूँ मैं थोड़ी देर बाद।
देखिए मैं छील ली पपीता, और ज़्यादा बड़ा पपीता था मैं तो मैं आधा ही छीली हूँ, तो इतना है पपीता। तो चलिए मैं खाती हूँ, आप लोग भी आइए खा लीजिए। आप लोगों के लिए ये मैं खाती हूँ।
तो मीठा है पपीता, और पीछे हम लोग का फ़ोटो भी लगा है। दूध वाले भैया आ गए तो मैं दूध ले लेती हूँ पहले। तो मैं उस टाइम दूध वाले भैया आए थे, दूध लेकर रख दी और उसके बाद मैं चली गई थी छत पे, और ब्लॉग भी मैं स्टार्ट नहीं की, पपीता भी मैं पूरा खा ली और अभी मैं चाय भी पी ली। अब शाम के चार बज गए हैं, बच्चों का मतलब आने का टाइम हो ही गया, बीस पच्चीस मिनट में तो बच्चे आ जाएंगे। तो तब तक मैं थोड़ा सा घर में झाड़ू भी लगा देती हूँ। उसके बाद जो बाकी का कपड़ा है छत पर वो भी लाती हूँ और फोल्ड करती हूँ। उसके बाद खाना गर्म करूँगी, तब तक कि बच्चे भी आ जाएंगे। तो ऐसे वैसे करते ही टाइम बीत जाता है, मालूम ही नहीं चलता है। तो चलिए इस ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड भी कर देती हूँ, क्योंकि बहुत लंबा ब्लॉग आप लोग को भी अच्छा नहीं लगता होगा और मुझे ऐसा फील होता है, पता नहीं आप लोगों को कैसा लगता है, तो कमेंट ज़रूर करिएगा। और मैं मिलूँगी फिर आप लोगों से कल एक नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए प्लीज़ ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा, और न्यू फ्रेंड है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और थोड़ा प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर करिए। आप ही लोगों का चैनल है, प्लीज़ सपोर्ट करिए। मैं हमेशा बोलती हूँ प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट करिए हम लोगों को। बड़ी बड़ी मतलब बोलते हैं ना कि बड़े बड़े कोई ख्वाब नहीं है, ना कोई सपना है, एक ही सपना है कि कुछ करे जीवन में। तो प्लीज़ सपोर्ट जो थोड़ा सा ज़रूर करिएगा, आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो कोई नहीं, मिलेंगे हम लोग कल एक नए ब्लॉग के साथ। वीडियो पूरा देखिए, अच्छा लगेगा तभी सब्सक्राइब करिएगा और अच्छा लगेगा तभी लाइक करिएगा, ठीक है। तब तक मिलूँगी मैं कल आप लोगों से नए ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye friend. Hello friend, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो मैं आज बनाने वाली हूँ गोभी का, फूल गोभी का पराठा। तो मैं सोची कि आप लोगों के साथ थोड़ा मतलब शेयर भी कर देती हूँ, पता नहीं आप लोग कैसे बनाते हैं और मैं जैसे बनाती हूँ ऐसे आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो ऐसे ज़रूर एक बार बना कर खाइएगा, बहुत टेस्टी बनता है और बहुत ही यम्मी लगता है। तो चलिए मैं दिखाती हूँ आप लोगों को।
हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो मैं अभी बैठी हूँ यहाँ सोफे पर और मैं जस्ट अभी आई छत पर से कपड़ा धोकर, क्योंकि सुबह से बिल्कुल भी लाइन नहीं था, लाइन कट गया था तो मशीन में कपड़ा डाल के वैसे मैं छोड़ दी थी। तो कपड़ा छोड़ने से क्या होता है ना मतलब मशीन में कपड़ा डाल के छोड़ दीजिए ना तो मतलब कपड़ा स्मेल करने लगता है अजीब सा। तो मैं सोची कि छोड़ने से अच्छा है कि उसको हम लोग धो ही देते हैं। और और अभी बज रहा है शाम के चार बजने में अभी दस पंद्रह मिनट बाकी है, लेकिन अभी अब चलिए अब चार बजने जा रहा है तो घर में झाड़ू लगाती हूँ और बच्चों के लिए ऑमलेट बना देती हूँ, क्योंकि आज खाना एकदम सिंपल सिंपल बना है तो बिना अंडे से तो वो खाएँगे नहीं। तो उसी में चावल को फ्राई कर दूँगी और उसी में अंडा भी फ्राई कर दूँगी। और आज मैं फिर नेल पॉलिश लगाई, इतने मतलब नेल पॉलिश किन के लाना पड़ेगा, सेम सेम रिपीट लगाते लगाते मेरा मन पक गया है। तो रेड कलर का भी है, लेकिन रेड कलर का मुझे पता नहीं लगाने का भी मन नहीं कर रहा है। तो देखिए कभी जाते हैं मार्केट तो लाऊंगी मैं, दो तीन सोची हूँ कि छोटे छोटे वाले जो आते हैं ना नेल पॉलिश वो लाऊंगी कि छोटा रहेगा, पैसा भी कम लगेगा और उसको जल्दी भी यूज़ करके हम लोग छोड़ देंगे, मतलब ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद हम दूसरा कलर ले सकते हैं। और जो बड़ा बड़ा लाइए तो महंगा भी पड़ता है, बहुत दिन तक जाता है, एक एक ही किस्म का लगाते लगाते हम लोग पक भी जाते हैं, तो क्या करें। तो चलिए मैं आज का ब्लॉग तो स्टार्ट की हूँ, देखिए ये कहाँ तक कंटिन्यू करती हूँ। और अभी मैं घर में झाड़ू, सिर्फ झाड़ू लगाना है, बाकी और कोई काम नहीं है। झाड़ू लगाती हूँ, उसके बाद रखती हूँ यहाँ पे बाहर ही मैं मतलब बनाती हूँ नॉन वेज, तो पूरा सेटअप फिर लगाना पड़ेगा। एक यही प्रॉब्लम होता है ना कि किचन में हम लोग खाना बनाते हैं तो गैस वो सब रखा रहता है, लेकिन बाहर में बनाती हूँ तो फिर गैस उठा के रखती हूँ, फिर लाती हूँ, फिर सब सेट करती हूँ, फिर बनाती हूँ, तो मुझे बहुत ताम झाम लगता है। तो मैं सोची हूँ ना कि अगर काम उम लगेगा ना तो मतलब घर में अगर कोई काम उम लगेगा तो किचन में सोची हूँ कि कहीं पर सेट करूँगी जो मतलब नॉन वेज बनाने के लिए, क्योंकि वेज बनाने के लिए तो किचन ऑलरेडी है, लेकिन नॉन वेज बनाने के लिए बिल्कुल भी किचन नहीं है। यहाँ बरामदे में मैं बनाती हूँ, यहीं पे एक सोफ़ा ये छोटा सा रखा है, कोई आ जाता है तो यहीं पे बैठता है और बैठेगा और देखेगा बनाता हुआ तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, तो बहुत प्रॉब्लम है। और मेन बात है ना कि देखिए घर तो ये मेरा खुद का ही है, तो मैं चश्मा यहाँ पे लगा ली हूँ। घर तो ये मतलब हमारा ही है, लेकिन क्या है ना कि ये बीच वाले फ्लैट में मैं रहती हूँ और नीचे वाला जो फ्लैट है वो भाड़े पे है। तो ऐसे हम लोग का फैमिली ज़्यादा बड़ा नहीं है, मैं हूँ और मेरे दोनों बच्चे हैं, और मेरे सास ससुर तो यहाँ पे नहीं रहते, ससुर जी तो नहीं है, पिछले साल उनका डेथ हो गया, लेकिन सासू माँ है, लेकिन सासू माँ नहीं रहती है, कभी काल आती हैं तो दो तीन दिन रह के चली जाती है। गांव में रहती है, गांव में हम लोग का घर है, खेती बाड़ी सब है, तो कभी मैं जाऊंगी तो गांव का ब्लॉग शूट करूंगी तो ज़रूर दिखाऊंगी।
और यहाँ है तो बीच वाले फ्लैट में मैं रहती हूँ, नीचे वाले फ्लैट में भाड़ा पे मतलब दिए हैं हम लोग, रेंट पे। और सबसे ऊपर वाला जो फ्लैट है, सबसे ऊपर वाले जो है तो उसमें एक ही रूम है तो उसको मैं स्टोर रूम बनाई हूँ और उसके बाद में एक टॉयलेट है, हो गया। उसके अलावा वहाँ ऊपर कोई रूम वूम कुछ नहीं है। तो और मेन बात है कि बिना ये पिलर वाला घर है, पुराना घर जो होता है वो है, बिना पिलर का। तो अगर पिलर वाला होता तो मैं और ऊपर बनवा मतलब बोलती बनाने के लिए, लेकिन ये पिलर वाला नहीं है, इसमें इतना ही रहेगा, इससे ज़्यादा बनेगा तो घर गिरने का डर रहता है। तो एक वो भी है। तो अब हम लोग सोच रहे हैं कि नीचे का रेंट का है जो उसको खाली कराने के लिए, क्योंकि बच्चे अब बड़े हो गए हैं, काफ़ी बड़े हो गए हैं, दोनों सोने के टाइम में लड़ते हैं कि हम लोग साथ में नहीं सोएँगे। फिर कोई गेस्ट आ जाता है तो प्रॉब्लम हो जाता है, क्योंकि एक मेरा रूम है, एक बच्चों का रूम है। कभी उसकी दादी आती है तो साथ में सो लेते हैं वो लोग, लेकिन बाहर से कोई आता है तो दिक्कत हो जाता है। तो बहुत प्रॉब्लम है। और नीचे का जो भाड़ा मतलब रेंट पर हम लोग दिए हैं तो कम से कम नहीं भी देता है तो पाँच, चार हज़ार का महीना, पाँच हज़ार, साढ़े चार ऐसे ही देता है। तो उतना पैसा आ जाता है। तो कम से कम दूध दूध का भी तो थोड़ा खर्चा चल जाता है। एक वो भी मतलब देखते हैं हम लोग और एक ये भी देख रहे हैं। तो देखिए कैसे क्या होता है। अगर पैसे का कुछ व्यवस्था होता है तब हम लोग नीचे का खाली करा देंगे और नहीं तो जैसे चल रहा है वैसे ही चलाएँगे। देखते हैं कैसे क्या होता है। मतलब बोलते हैं ना कि सपने बहुत सारे रहते हैं, लेकिन पैसा नहीं रहता है तो सब सपना बेकार है सबका। आजकल के ज़माने में बिना पैसे से कोई काम नहीं होगा। सबसे बड़ा बोलते हैं ना, बाबू ना भैया, सबसे बड़ा रुपया वही है। तो पैसा रहेगा तो आप लोगों को जो महँगा चीज़ भी रहेगा वो आप लोगों को सस्ता लगेगा, लेकिन पैसा जब नहीं रहता है तो वही जो चीज़ मतलब सस्ता भी रहेगा तो हम लोग को महँगा ही लगेगा। तो वैसा ही हो गया है। तो मैं यही सोच रही हूँ कि अगर काम उम लगेगा ना तो कहीं भी थोड़ा सा घेर घार के मैं किचन का व्यवस्था ज़रूर बोलूँगी कर देने के लिए, क्योंकि बहुत टेंशन हो जाता है। अब देखिए अभी मैं फिर पूरा सेटअप लगाऊँ, पूरा चूल्हा लाऊँगी, सिलेंडर लाऊँगी, मसाले के जो मसालदानी है सब लाऊँगी, बनाऊँगी, फिर उसके बाद सबको अपने ठाव पर रखूँगी। तो एक जब मतलब बोलते हैं ना कि झंझट हो जाता है, वही हो जाता है। तो चलिए मैं मिलती हूँ आप लोगों से थोड़ी देर बाद, ये काम वाम कर लेती हूँ तो, तो ब्लॉग में बने रहिएगा और आगे का देखिए मैं क्या शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ। कल का मैं गोभी का पराठा का रेसिपी डाली हूँ, आज गया है ये वीडियो, तो मेरा कल जाएगा। ये कल वाले वीडियो ज़रूर जाके देखिएगा, गोभी का पराठा का वीडियो गया है। तो बहुत अच्छा, बहुत टेस्टी पराठा बना था। और क्या है ना कि मेरा बेटा शूट करता है तो कुछ कुछ पार्ट वो हटा भी देता है। तो मैं जो बेली उली हूँ, वो वाला पार्ट ही हटा दिया है। मुझे इतना गुस्सा आता है, लेकिन क्या करूँ, बच्चा है, उसको भी मालूम नहीं पड़ता। लेकिन वीडियो मैं बनाती हूँ मतलब एडिटिंग वो करता है। तो उसको क्या मालूम कि कहाँ से कब शुरू हुआ है। और कभी कभी मुझसे पूछ भी लेता है, कभी नहीं भी पूछता है। तो आज वैसा ही किया है उसने। मतलब जो आ, पूरा ठीक डाला है, लेकिन जब मैं मतलब लोई पेड़ा उसका बनाकर बेल रही हूँ, वो भी दिखाई हूँ तो उसको भी हटा दिया है। और सेकने उकने का तो सब डाल दिया है। तो कोई नहीं, क्या करूँ। बोलते हैं ना कि यूट्यूब चैनल खोलने के लिए लोग क्या क्या बनाते हैं कंटेंट तो क्या क्या हम लोगों को तो कुछ भी नहीं आता है बनाने। तो जैसे हम लोग हैं वैसे ही डाल देते हैं। और मैं भी सोचती हूँ कि आप लोग भी वैसे ही देखेंगे और हम लोग को भी थोड़ा सपोर्ट करेंगे। क्या करें, आप ही लोगों का चैनल है, आप ही लोगों के भरोसे से मैं खोली हूँ, तो थोड़ा प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर करिए। एक बच्चे के लिए तो सपोर्ट ज़रूर करिए। छोटा सा बच्चा एडिटिंग करता है, उसको भी चाव रहता है कि मम्मी बच्चा है, बच्चा को तो मतलब लालच से ही मतलब है, तो वो अभी थोड़ी ना दुनियादारी जानता है और जानना भी नहीं चाहिए, क्योंकि देखिए बड़ा होने के बाद तो सबको अपने मतलब अपने ऊपर सबका टेंशन आ ही जाता है। लेकिन जब तक बच्चा है मैं सोचती हूँ तब तक वो अपनी लाइफ को जी ले, उसके बाद तो उसको सब करना ही है। तो वो सोचता है कि जब यूट्यूब चैनल हम लोग का मम्मी सक्सेस हो जाएगा ना, तो जब यूट्यूब चैनल से जब पैसे आएगा तो मुझको ये किन दीजिएगा, वो किन दीजिएगा, बहुत सपने देखता है वो। पता नहीं उसका सपना पूरा होगा कि नहीं, मेरा तो होगा कि नहीं होगा वो तो दूसरी बात है, लेकिन एक बच्चे का सपना पूरा होगा कि नहीं वो भी मुझे लगता है। तो आप लोग से मैं बहुत देर तक बात कर ली, पता नहीं ये वीडियो बातों वाला ही चला जाएगा क्या। तो चलिए मैं अब बात नहीं करती हूँ, मैं अब करती हूँ काम, और थोड़ी देर के बाद मैं आप लोगों से मिलती हूँ जब एग उग फ्राई कर लूँगी। तो ऑलमोस्ट चार बज गया, मैं सात मिनट तक आप लोगों से बात कर ली। तो चलिए मिलती हूँ मैं थोड़ी देर के बाद।